उत्तर प्रदेश की जनता को सोमवार से राहत मिलने की संभावना है। मौसम विभाग ने अलग कुछ दिनों प्रदेश में बारिश का अलर्ट जारी किया है। यह बारिश का सिलसिला 6 मई से शुरू होकर 11 मई तक रहने वाला है। हालाँकि 6 मई को पश्चिमी यूपी में मौसम शुष्क रहने की संभावना है, जबकि इस दौरान पूर्वी यूपी में कहीं-कहीं पर बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। पश्चिमी यूपी में ज्यादातर जगहों पर बारिश होने के आसार हैं। इस दौरान पूर्वी यूपी में कुछ जगहों पर बारिश होने की संभावना है। आगरा सीट से समाजवादी पार्टी ने सुरेश कर्दम को प्रत्याशी बनाया है। इनके समर्थन में जनता को संबोधित करने के लिए सपा चीफ अखिलेश यादव एटा पहुँचे और जनता से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने बीजेपी को घेरने को कई कोई कसर नहीं छोड़ा। अखिलेश यादव बीजेपी पर जमकर भड़के। अखिलेश यादव एटा जनपद के जलेसर में एमजीएम इंटर कॉलेज में जनता को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि जो लोग संविधान को बदलना चाहते हैं, इस बार जनता उन्हें बदल देगी। अभी तक हमने मन की बात सुनी है। बाबा साहब को मानने वाले लोग कहते हैं कि अब मन की बात नहीं, संविधान की बात होगी। बीजेपी पता नहीं क्यों जब संविधान की बात आती है तो पीछे हो जाती है। खबर प्रतापगढ़ से है, जहाँ पर अराजक तत्वों ने बाबा अंबेडकर की मूर्ति को तोड़ दिया है। वहीं प्रधान प्रतिनिधि ने अराजकता फैलाने का आरोप लगाया है। इसके अलावा सपा प्रत्याशी डॉक्टर एसपी सिंह पटेल भी घटनास्थल पर पहुँचे। अराजक तत्व लोग संविधान को खत्म करना चाहते हैं। इस मामले को लेकर पुलिस जांच में जुटी हुई है। ये पूरा मामला भोपतपुर गाँव के अंबेडकर पार्क का बताया जा रहा है।
ये बहुत ही निंदनीय घटना है। हम अपने महापुरुषों को हमेशा याद करते हैं, उनके जन्मदिन मनाते हैं और जन्मदिन इसलिए मनाते हैं कि उन्होंने देश की आज़ादी के बाद एक संविधान लिख करके बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो दिया था, उसी के तहत हम लोग जो है यहाँ पर बराबरी का दर्जा पाए हैं, वोट का अधिकार पाए हैं और ये सब आ, उनके संविधान के ही कारण हुआ है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की मूर्ति को यहाँ अक्सर कर यहाँ पर लोग तोड़ देते हैं और फिर रातों रात रिपेयर भी करा देते हैं। कभी आज देखिए फिर से मूर्ति खंडित करके तोड़ करके अलग रख दिया सर। तो एक बहुत ही घृणित काम किया है।
अमेठी में कांग्रेस कार्यालय के बाहर खड़ी गाड़ियों में तोड़फोड़।